नमस्कार दोस्तों, मौसम ताज़ा समाचार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और मौसम विभाग को लेकर अभी अभी की सबसे बड़ी खबर, अगले 48 घंटे किसान भाइयों के लिए बेहद ही खास रहने वाले हैं, क्योंकि एमपी, यूपी, बिहार, गुजरात, महाराष्ट्र, दिल्ली, झारखंड, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और ओडिशा सहित 16 ऐसे राज्य हैं जहां पर बारिश के साथ ओलावृष्टि की चेतावनी मौसम विभाग के द्वारा जारी की गई है। साथियों, इन राज्यों में तेज रफ्तार से हवाएं भी चलेंगी, जिनकी गति लगभग 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे रहने वाली है। बताते चलें, बंगाल की खाड़ी से एक चक्रवाती तूफान उठा है, इसकी वजह से ही बेमौसम बारिश होने वाली है। वहीं साथियों, आज के लिए जो राज्य अलर्ट पर रखे गए हैं वो साथियों महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान की कुछ इलाके हैं। दिल्ली एनसीआर के अलावा अन्य इलाकों में बारिश के बाद मौसम में बदलाव देखने को मिला है। बारिश और ठंडी हवाओं से पारा थोड़ा गिर गया है। वहीं मौसम विभाग ने बताया है कि अगले कुछ दिनों में तापमान में एक बार फिर इजाफा देखने को मिलेगा। इसके अलावा कुछ राज्यों में बारिश का भी अनुमान जताया गया है। मौसम विभाग ने बताया है कि छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिमी बंगाल, ओडिशा, बिहार और महाराष्ट्र, यहाँ पर साथियों आज और कल भारी बारिश हो सकती है, जबकि सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में 11 से और 14 मार्च के दौरान गरज और बिजली चमकने के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा झारखंड में आज अलग-अलग स्थानों पर गरज के साथ छींटे पड़ने की संभावना मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। मौसम विभाग की माने तो एक ताज़ा पश्चिमी विक्षोभ के चलते 12 मार्च की रात से पश्चिमी हिमालय क्षेत्र प्रभावित हो सकता है। इसके प्रभाव से 12 से और 14 मार्च के दौरान पश्चिमी हिमालय जो क्षेत्र हैं यहाँ पर गरज के साथ छिटपुट वर्षा होने की संभावना है। तो साथियों, आपको सीधे सीधे शब्दों में अगर बताएं तो एक जो पश्चिमी विक्षोभ है, यानी कि जो चक्रवाती तूफानें होते हैं, वो 12 मार्च को सक्रिय हो रहा है और इसका असर 14-15 मार्च तक रहेगा। तो दोस्तों ऐसे इन राज्यों में दोस्तों दिल्ली एनसीआर पूरी, हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश, दोस्तों इन राज्यों में इसका जो असर है वो खासा देखने को मिलेगा और एक बार फिर से बेमौसम बारिश होने वाली है। साथ ही दोस्तों हल्की ओलावृष्टि की संभावना भी मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। बताते चलें दोस्तों, अगर बेमौसम बारिश होती है तो इस वक्त किसान भाइयों की जो फसलें हैं पककर तैयार हैं, सरसों की कटाई और कुटाई चल रही है तथा राजस्थान में ईसबगोल की जो खेती है उसको बहुत ही नुकसान हुआ है दोस्तों पहले ही बेमौसम बारिश से। और अब दोबारा से दोस्तों 12 से और 14-15 मार्च तक के लिए अलर्ट जारी किया है, क्योंकि एक बार फिर से पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने के कारण इन्हीं राज्यों में दोबारा से बारिश के संकेत जताए गए हैं। दोस्तों देश का एकमात्र चैनल है जिस पर मौसम से जुड़ी बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी आप तक अपडेट कराई जाती है, इसलिए अभी ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, ताकि आपको जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो डालूं मौसम से संबंधित तो आपके पास सबसे पहले उस वीडियो का नोटिफिकेशन आ सके। तथा आप हमारे वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। दोस्तों दोबारा से बता दें, 12 मार्च को एक चक्रवाती तूफान सक्रिय हो रहा है। इसकी वजह से पूरे उत्तर भारत में बेमौसम दोबारा से बारिश, ओलावृष्टि और तेज आंधी चलने वाली है। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद। चैनल सब्सक्राइब करके अवश्य जाएं।